हाय entrepreneurs, सो आज के वीडियो में हम समझेंगे ये COO क्या होता है। COO जो है, को बोलते हैं उसे। startup में एक बहुत बड़ा डेजिग्नेशन होता है हर एक startup में। लाइक अगर आप नए एंटरप्रेन्योर हैं तो आपको इस डेजिग्नेशन के बारे में समझना बहुत ही ज़रूरी है, because आप सोच रहे होंगे startup करने के बारे में, तो startup के अंदर की जो चीज़ें होती हैं बारीकी से जब तक आप नहीं समझेंगे तब तक आप एक अच्छा startup नहीं कर सकते हैं। Because बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो अपने वीडियो में आ, बहुत सारे नॉलेज देते हैं, लेकिन जो डीप नॉलेज होता है अंदर का, यानी कि जिसे कहते हैं बुनियाद, कैसे हम घर बनाते हैं तो एक एक ईंट को जोड़ते हैं, है ना, तो उसी टाइप से जब आप startup करने जा रहे हो तो आपको startup के अंदर की जो एक एक चीज़ें हैं, बारीकी वर्ड्स, डेजिग्नेशन, वो सीखनी होगी। तो फिर जाके आप फ्यूचर में आ, अगर startup कर रहे हैं तो अगर आपको हायरिंग करनी है अपने startup के लिए तो आप सही से हायरिंग कर सकते हैं अगर आप इन वर्ड्स को समझते हैं तो। इसे हम एक तरह से बोलते हैं startup टर्म्स। तो जो इस COO है ये क्या है, यानी कि को, तो इसका जो फुल फॉर्म है वो होता है चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर। मतलब ये एक ऐसा डेजिग्नेशन है जो कि ceo के अंडर में आता है, यानी कि ये जो को है, ये जो भी कंपनी का डे बाय डे जो काम चलता है वो डायरेक्ट रिपोर्ट करता है ceo को। अब ये क्या है को, इसके रोल्स क्या क्या हैं, तो इसके अंदर जो ये को है ये इनका एक टीम होगा, ठीक है। लाइक अगर बात करूँ अगर तो जैसे बोट है, तो बोट का एक देखते हैं स्पीकर्स कितने अच्छे अच्छे स्पीकर्स होते हैं, तो वो स्पीकर कैसे बनता है, तो ऐसे ही सभी लोग मिलके उसको नहीं बनाते हैं, उसके अंदर जो एक मेन डेजिग्नेशन के लोग होते हैं वो तैयार करते हैं उस स्पीकर को, जो ऑपरेशन जिसे बोलते हैं, ऑपरेशन संभालना, यानी कि वो जो एक स्पीकर है उसे को संभालता है, ऑपरेशंस देखता है। कैसे, तो स्पीकर जो हम लॉन्च करने वाले हैं उस कौन से हम फीचर्स ऐड करेंगे जिससे हमारा जो एक लेवल है मार्केट में अच्छा हो और कस्टमर हमारे स्पीकर को जल्दी खरीदे। तो बोट अपने नए नए स्पीकर्स लॉन्च करती है, तो उनके अंदर ऑपरेशंस की टीम है, यानी कि को है, जो कि ये देखेगा कि हमारे कंपनी में आज हम किस टाइप का स्पीकर डिज़ाइन करेंगे, इसका प्राइसिंग क्या होगा, और अगर हम इसे मार्केट में लॉन्च करते हैं तो ये कितने का बिकेगा, और अगर बिकता है तो वो कितना पैसा उससे कलेक्ट होता है कंपनी के अंदर में। डे बाय डे की जितनी भी ऑपरेशंस होंगी, लाइक हम इसे कहाँ मार्केटिंग करें इस स्पीकर की, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे या फिर गूगल पे, या फिर हम इसका प्रमोशंस कैसे कैसे देखें। तो उनकी एक टीम होती है, वो सारा ऑपरेशन संभालती है। वो कैलकुलेशन करती है कि अगर हम ये स्पीकर लॉन्च कर रहे हैं तो इस ये कितने कस्टमर तक रीच होगा, और अगर इसका प्राइस सस्ता है तो सस्ते प्राइस को देख के कितने कस्टमर्स इसे बाय करेंगे। तो ओवरऑल उसका एक ऑपरेशंस जो होता है वो को संभालता है। उसके बाद अब क्या होगा फ्यूचर में, जैसे आज तो हो गया, फ्यूचर में वो टर्म्स कैसे कैसे बनाते हैं, यानी कि एक महीना बाद, दो महीना बाद वो और कौन-कौन से प्रोडक्ट लॉन्च करने वाला है, तो उसकी तैयारी वो पहले से ही शुरू कर देते हैं अपनी टीम के साथ में। अब क्या है, जो डे बाय डे का ऑपरेशंस होगा, लाइक मार्केटिंग हो गया, प्रमोशंस हो गया, रेवेन्यू हो गया, मॉडल हो गया, टैग हो गया, जो भी एक ओवरऑल जो कंपनी का उसे जो कि पूरा ऑपरेशन संभालने के बाद में उसका जो भी छोटा बड़ा जो भी नॉलेज होगा, जो भी रेवेन्यू आया होगा, चाहे जहाँ तक उसने कितना पैसा खर्च किया है उस प्रोडक्ट को मार्केट में लॉन्च करने के लिए, तो सभी कुछ सीधे जाके डायरेक्ट ceo को रिपोर्ट करेगा, जो कंपनी का ceo है। तो ceo समझता है उस बात को और फिर वो डायरेक्ट परमिशन देता है को को कि आज हम इस मॉडल पे काम करेंगे, इस प्रोडक्ट पे, इस सर्विस पे काम करेंगे। तो को को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया जाता है कि तुम इसे संभालो और मैंने इसे तुम्हें तुम्हारे हवाले कर दिया है, तुम जितना इसे बेच पाओगे उतना ही अच्छा होगा कंपनी के लिए। तो मतलब ओवरऑल जो भी ऑपरेशन है डे बाय डे का, आप समझ सकते हैं, तो को संभालता है। तो I hope आपको अच्छा लगा होगा आज का वीडियो। तो इस टाइप के वर्ड्स मैं आपको सिखाता रहूँगा अगर आप चाहते हैं तो, लेकिन उसके लिए आप एक कमेंट करके मुझे बता दीजिए कि आपको इस टाइप के वर्ड्स सीखने हैं, स्किल्स रोल्स क्या क्या होते हैं, तो मैं फिर आपको वीडियो बना के बता दूंगा, ठीक है। और चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। This is Adarsh and you are watching business skill with Aadarsh Singh, signing off.